Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बनाएँगे हरी मिर्ची वाला चिकन, जो खाने में बहुत ही लाजवाब होता है, जिसके लिए मैंने आधा किलो चिकन लिया है, जिसको अच्छे से धो के रख लिया था। और मैंने यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं, जैसे एक प्याज लिए कटी हुई, छः से सात लहसुन लिए, आधा इंची अदरक का टुकड़ा लिया, कुछ हरी मिर्ची लिए, इन सबको हम मिक्सी में पीस लेंगे।
और यहाँ पर मैंने कुछ गर्म मसाले लिए हैं, जैसे आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर है, दो से तीन लौंग है, एक काली इलायची है, काली मिर्ची है आधा चम्मच के करीब, दो से तीन दालचीनी के टुकड़े हैं और जावित्री है। साथ में यहाँ पे कुछ ड्राई मसाले लिए, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, टेस्ट के अनुसार नमक और हमने आधा कटोरी दही ली है यहाँ पर। दूसरी साइड मैंने गैस ऑन कर ली है और वहाँ पर कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई के अंदर मैंने ऑयल डाल दिया है एक चमचे के करीब। ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम उसमें कटी हुई प्याज डाल देंगे जो हमने काट के रखी थी और इन्हें लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। साथ में हम जो हमने गरम मसाले रखे थे वो डाल देंगे। इनको डाल के भी कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे। अब हम इसमें चिकन डालेंगे जो हमने धो के रख लिया था और चिकन डालने के बाद हम मिक्स करेंगे। चिकन को हमें उतनी देर तक मिक्स करना है इसमें जितनी देर तक चिकन ड्राई हो जाए। हल्का हल्का पानी रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे। यहाँ पर चिकन भुन चुका है, थोड़ा सा और भुनेंगे इसे। अगर इसमें देखें आप पानी ज़्यादा है तो तेज़ गैस कर लें और इसे भून लें अच्छे से। अब हम यहाँ पर डालेंगे कुछ ड्राई मसाले जो हमने निकाल के रखे थे, वो सब भी डाल देते हैं। अब हम इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे और हमें गैस की फ्लेम को कम कर देना है, बहुत ही मीडियम स्लो कर लेना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे जो हमने मसाले पीसे थे वो, इन सबको डाल के मिक्स करेंगे। अभी हमें मिलाते ही रहना है। चिकन इतनी जल्दी गल जाता है मिलाने में ही, इसको अलग से पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम पाँच मिनट ढक के रख देते हैं। और जी पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने खोला है तो देखिए बहुत अच्छे से भुन चुका है। मसाला और चिकन दोनों ही भुन चुके हैं अच्छे से। ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। अब हम साथ में यहाँ पर डालेंगे दही। दही डालने के बाद हमें फ़ौरन से मिलाना है, इसको रोकना नहीं है, गैस की फ्लेम को कम रखना है। अगर हम दही डालने के बाद मिलाएँगे नहीं और ऐसे ही छोड़ देंगे तो दही फट जाएगा और उसमें एक कड़वापन आता है। तो इसको मिलाते रहना है दही को। और यहाँ पे ये बहुत अच्छे से मिल चुका है। अब ढककर हम इसे 10 मिनट के लिए रख देते हैं। 10 मिनट के बाद हम खोल कर देखते हैं तो हमारा चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब गार्निश के लिए हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.